So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में और अभी अभी एक बड़ी न्यूज़ आ रही है कि IRCTC में काफ़ी बड़ा उछाल देखने को मिला है इसके कुछ आंकड़ों में, तो वही उन्हें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो देखते हैं कि क्या कुछ हो रहा है IRCTC में। लाइव मार्केट में हम डिस्कशन करने वाले हैं गाइस। तो IRCTC के बारे में हम बात कर रहे हैं और वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। IRCTC Ltd, तो यहाँ पर बात कर लेते हैं करंट प्राइस की। तो गाइस अभी तो करंट प्राइस चल रहा है इसका छः हज़ार दो सौ चौपन का, और अगर अभी आप बाय करना चाहते हो तो बिल्कुल आप बाय कर सकते हो। यहाँ पे तीन सौ छिहत्तर पॉइंट पचास पैसे स्टॉक अभी तक बढ़ गया है तीन सौ छिहत्तर रुपये तक। और वही अगर देखा जाए परसेंटेज में six point forty one percent तक की तेज़ी हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। वही गाइस आगे बढ़ते हैं, पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हो एक हज़ार चार सौ पाँच रुपये तक ये बढ़ गया है पाँच ही दिन में उनतीस परसेंट की तेज़ी के साथ। वही गाइस यहाँ पर आप देख लेते हैं आज क्या कुछ हो रहा है इसमें। तो छः हज़ार एक सौ पिचहत्तर रुपये पर इसने आज ओपनिंग हुई थी इसकी, और हाई लगाया था इसने छः हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये तक का, लो लगाया था छः हज़ार एक सौ चालीस रुपये का। और वही अगर देखा जाए कि क्या कुछ हो रहा है तो मार्केट कैप आप देख सकते हो बिल्कुल एक लाख के क्लोज है गाइस, बिल्कुल एक लाख एक लाख के करीब पहुंच गया है। Ninety nine point ninety six thousand crore तक तो ये आ ही गया है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर मार्केट कैप इसका अपडेट नहीं हुआ है, यहाँ पर एक लाख तक ये ऑलरेडी मॉर्निंग में ही पहुँच गया था, बट देखेंगे आगे कि, कि कैसे ये पहुँचा है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें पी रेशियो तो three hundred and thirty six point twenty one का पी रेशियो है, काफ़ी हाई है। और डिविडेंड की भी मैं बात कर लूँ तो zero point zero eighteen percent के आसपास का है। और नया हाई इसने आज लगा दिया है फिफ्टी टू वीक्स का हाई। और यहाँ पर आप देख सकते हो six thousand and three hundred and thirty four का इसका हाई है। और अगर लो की अगर बात करें तो one thousand two hundred and nineteen का इसका यहाँ पर लो हमें देखने को मिल जाएगा। वही गाइस यहाँ पर अगर देखो वॉल्यूम्स भी काफ़ी तगड़े हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स देखो तो काफ़ी तगड़े हमें दिखाई दे देंगे। और हम बात कर रहे थे जो न्यूज़ की हम बात कर रहे थे वो है मार्केट कैप। तो एक लाख के पार इसका मार्केट कैप पहुंच गया है। आप देख सकते हो one lakh three hundred and eighty four lakh crore के आसपास का इसका मार्केट कैप हो गया है। एक लार्ज कैप शेयर है बन गया है गाइस, एक लार्ज कैप शेयर बन गया है। अभी तक तो एक मिड कैप शेयर था, अब बन गया है एक लार्ज कैप शेयर, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। और इसका इम्पैक्ट सीधे स्टॉक की शेयर प्राइस पे पड़ने वाला है और स्टॉक और भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
और जैसे जैसे आज मार्केट क्लोज होता है, हो सकता है यह सात हज़ार के लेवल को भी क्रॉस कर दे, तो देखना होगा कि क्या कुछ होता है। और गाइस वही आगे बढ़ते और रेजिस्टेंस लेवल्स और सपोर्ट लेवल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए यहाँ पर six thousand thirty eight rupees के आसपास का दिख जाएगा। वही सेकेंड सब रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ six hundred and one hundred and ninety eight का है। और वही अगर देखा जाए थर्ड रेजिस्टेंस लेवल तो six thousand four hundred and thirty का है। और सपोर्ट लेवल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल यहाँ पर आपको दिख जाएगा guys five thousand six hundred and forty six का। और वही अगर सेकंड सपोर्ट लेवल की मैं बात करूँ तो five thousand four hundred and forty का है। और गाइस वही थर्ड सपोर्ट लेवल की अगर बात कर ले तो five thousand two hundred and fifty four rupees के आसपास दिखाई दे देगा। तो गाइस सपोर्ट लेवल भी काफ़ी लेवल्स में है। और वही अगर बात करें यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल, तो रेजिस्टेंस लेवल भी ये ब्रेक कर देगा। अभी तो मार्केट ओपन ही हुआ है और 300 के पार ये चला गया है, तो देखना होगा कि कहाँ तक जाता है। और मेरे हिसाब से नाइन हंड्रेड एंड नहीं तो थाउजेंड तक तो जाएगा ही जाएगा। तो आगे देखते हैं कि प्राइस परफॉर्मेंस में क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो प्राइस परफॉर्मेंस भी अच्छा इंक्रीज़ होता हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा है। अगर बात करें वन ईयर का तो वन ईयर का हम देख लेते हैं थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री के आसपास का प्राइस परफॉर्मेंस ऊपर जा रहा है। ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स है। वही अगर गाइस थ्री मंथ्स का अगर देख ले तो one one hundred and fifty nine के आसपास आपको दिखाई दे देगा। वही गाइस अगर बात करें वन मंथ का तो sixty two point sixty two percent है। वही अगर देखा जाए वन वीक का तो thirty point forty two percent के आसपास दिखाई दे रहा है। तो अगर यहाँ पर अगर देख ले गाइस तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से इंक्रीज़ हो रहा है, यहाँ पर एक ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आ रहा है। प्राइस परफॉर्मेंस भी, तो यही एक अच्छा रीज़न है कि स्टॉक अच्छा मूवमेंट ऊपर की ओर बढ़ा रहा है और अच्छा है, अच्छा आगे भी ऊपर जाएगा ही जाएगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि ट्रेड वैल्यू में क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा, वॉल्यूम्स अब तक क्या कुछ हो गए हैं। तो वॉल्यूम्स के बारे में अगर डिस्कस करें गाइस तो यहाँ पर सिक्सटी लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है, टेन लाख के समथिंग का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगा। वन वीक का एवरेज ही अगर देखा जाए तो सेवेंटी सिक्स लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है और थर्टीन लाख के समथिंग का यहाँ पर आपको दिख जाएगा कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और एटी सिक्स लाख के वन यस्टरडे की मैं बात कर रहा हूँ, मैं कल के दिन की बात कर रहा हूँ, एटी सिक्स लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू था और सिक्सटीन लाख के समथिंग यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और गाइस वही आगे अगर बढ़े हैं तो यहाँ पर आज का ही देख लें तो अभी कुछ मिनटों में ही यहाँ पर आप देख सकते हो twenty lakh twenty two lakh के समथिंग का हो गया है यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और ये और भी बढ़ने की कोशिश करेगा और वन करोड़ के समथिंग ये जाने की बिल्कुल कोशिश करेगा, क्योंकि मार्केट कैप में अगर मार्केट कैप अगर इंक्रीज़ होता है तो शेयर प्राइस में अपने आप बढ़त देखने को हमें मिल जाती है। तो गाइस बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 77 परसेंट लोग अब बाय करने के लिए कह रहे हैं। 77 परसेंट लोगों का अभी भी बाय कॉल यहाँ पर उनकी ओर से दिया जा रहा है और जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और सिर्फ 12 परसेंट लोगों का कहना है कि आप बिल्कुल इसे सेल कर सकते हो। और वही लोग हैं 12 परसेंट जो पैनिक और फोमो में कह देते हैं कि बिल्कुल आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, बट प्रॉफिट बुकिंग का सीज़न अभी तक आया नहीं है इस IRCTC में। हो सकता है कि ये दिवाली बाद ही आए, बट अभी तो हमें देखने को नहीं मिल रहा है कहीं से कहीं तक। और वही अगर देखा जाए तो 11 परसेंट लोगों का कहना है बिल्कुल आप स्टॉक को होल्ड रखिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से, और मेरा भी कहना ही है होल्ड रखना चाहिए स्टॉक को लॉन्ग टर्म। और रेवेन्यूज़ को अगर देख ले गाइस तो 2017 का अगर रेवेन्यूज़ देखा जाए 1523 का दिख जाएगा। वही अगर 2018 का अगर देखें तो 1466 का दिख जाएगा। 2019 का अगर देखा जाए 1870 70 का अगर देख देखो मिल जाएगा। और 2020 का अगर देखा जाए यहाँ पर 2275 का आपको दिख रहा है। और यहाँ पर अगर देखा जाए 2017 से लेके अगर 2020 तक की मैं बात करूँ तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छा मोमेंट हमें ऊपर की ओर देखने को मिला है। बट यहाँ पर नीचे की ओर आ गया था 2021 में, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर 783 का ही जो रेवेन्यू है वो जनरेट हुआ है। और वही आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा बढ़ा है। यहाँ पर 2017 से लेकर 2020 तक यहाँ पर 214 का बढ़ गया था नेट प्रॉफिट 2017 में, 2018 में 219 का बढ़ा था। और वही 2019 की बात करूँ 308 का बढ़ा है। और वही 2020 की अगर बात की जाए तो 528 करोड़ के समथिंग का नेट प्रॉफिट बढ़ गया है। और 2021 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर 889 करोड़ के समथिंग का यहाँ पर बढ़ रहा है। बट अभी भले ही ये कम है, बट 2021 अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है, तो बिल्कुल ये बढ़ने की कोशिश करेगा। अब बात करते हैं क्या कुछ प्रमोटर्स की होल्डिंग है। शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी स्टेबल है IRCTC का, वही हम डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पर 67.4 परसेंट के आसपास का यहाँ पर होल्डिंग दिख जाएंगे आपको प्रमोटर्स की। और जो पब्लिक होल्डिंग है 16.32 की है, डीआई की होल्डिंग है 8.48 की, और जो एफआई की होल्डिंग है 7.81 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो काफ़ी स्टेबल है। और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जैसे मैंने कल भी वीडियो में बताया था, कि इंडियन गवर्नमेंट की काफ़ी बड़ी होल्डिंग इसमें देखने को मिल जाएंगे। सिक्सटी सेवन पॉइंट फोर्टीन की होल्डिंग है यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, और जो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर की है वो आप देख सकते हो उनकी भी यहाँ पर होल्डिंग है। तो जो एन आर आईज कंपनीज है, एन आर आईज गवर्नमेंट्स है, उनकी भी होल्डिंग है वन पॉइंट थर्टी सिक्स परसेंट। तो होल्डिंग काफ़ी बड़ी है। Life insurance corporation of India L I C की यहाँ पर होल्डिंग है टू पॉइंट एलेवन परसेंट की। सो गाइस अगर ये वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.